नमस्ते बच्चों, आज मैं Class 9 Sanchayan का पाठ diye jal uthe, इसका मैं एमसीक्यू पढ़ाने जा रही हूँ, क्योंकि इस बार आप लोगों को एमसीक्यू प्रश्न उत्तर भी पूछे जाएंगे। और इससे पहले Class 9, Class 10 Kritika Kshitij Sanchayan, इसका मैं सारा एमसीक्यू बना चुकी हूँ। फुल एक्सप्लेनेशन, समरी और क्वेश्चन आंसर भी बनाई हूँ। और हिंदी व्याकरण भी बहुत ही आसान रूप में मैं पढ़ाई हूँ। तो उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों, अभी हम लोग पढ़ेंगे diye jal uthe, जिनके लेखक मधुकर उपाध्याय जी हैं। इसका एमसीक्यू। पहला प्रश्न है, वल्लभ भाई पटेल रास कब पहुंचे? क 7 मार्च को, ख 10 मार्च को, ग 17 मार्च को, घ 27 मार्च को। तो वल्लभ भाई पटेल वल्लभ भाई पटेल रास कब पहुंचे? इसका सही उत्तर है क 7 मार्च को। दूसरा प्रश्न है, वल्लभ भाई को किसके आदेश पर गिरफ्तार किया गया? क कलेक्टर तुकाराम, ख कलेक्टर भीरे, ग कलेक्टर सिलिडी, ग घ कलेक्टर तुकाराम। तो वल्लभ भाई को किसके आदेश पर गिरफ्तार किया गया? इसका सही उत्तर है ग कलेक्टर सिलिडी। तीसरा प्रश्न है, पटेल को किस अदालत में पेश किया गया? क साबरमती, ख अहमदाबाद, ग सूरत, घ बोरसद। तो पटेल को किस अदालत में पेश किया गया? इसका सही उत्तर है बोरसद, घ उत्तर सही है। चौथा प्रश्न है, पटेल को क्या सजा सुनाई गई? क 1 सप्ताह की जेल, ख 2 महीने की जेल, ग 500 रुपये जुर्माना और 3 महीने की जेल, और घ 1 दिन की जेल। तो पटेल को क्या सजा सुनाई गई? इसका सही उत्तर है ग 500 रुपये जुर्माना और 3 महीने की जेल। पांचवा प्रश्न है, अब दांडी कूच की तारीख बदल सकती है, यह किसने कहा? क पटेल ने, ख मदन मोहन मालवीय ने, ग गांधी जी ने, घ नेहरू ने। तो अब दांडी कूच की तारीख बदल सकती है, यह किसने कहा था? इसका सही उत्तर है ग गांधी जी ने कहा था। छठा प्रश्न है, मदन मोहन मालवीय ने असेंबली में क्या प्रस्ताव पेश किया? क बिना मुकदमा चलाए पटेल को सजा देने का, ख भारत को आज़ाद कराने का, ग पटेल को रिहा कराने का, घ विश्वविद्यालय खुलवाने का। तो मदन मोहन मालवीय ने असेंबली में क्या प्रस्ताव पेश किया? इसका सही उत्तर है क बिना मुकदमा चलाए पटेल को सजा देने का। सातवां प्रश्न है, इन इनसे आप त्याग और हिम्मत सीखें, गांधी जी ने यह किसके बारे में कहा? क नेहरू के, ख पटेल के, ग मालवीय जी के, घ दरबार समुदाय के लोगों के। तो आप इनसे त्याग और हिम्मत सीखें, गांधी जी ने यह किसके लिए कहा था? आप पाठ पढ़े होंगे, उसमें गांधी जी ने दरबार समुदाय के लोगों के लिए कहा था। घ उत्तर सही है।
आठवां प्रश्न है, सरकारी नौकरियों से कौन लोग गंदी मक्खी की तरह चिपके हुए थे? क मुखी लोग, ख तलारी लोग, ग मुखी और तलारी दोनों, घ इनमें से कोई नहीं। तो सरकारी नौकरियों से कौन लोग गंदी मक्खी की तरह चिपके हुए थे? मुखी और तलारी लोग, यानी उस समय अंग्रेज का शासन था और अपने भारत देश के कुछ ऐसे लोग थे जो अंग्रेज का ही गुलाम बनकर जीवन भर रहना चाह रहा था। उनके, उनको देश की आज़ादी के लिए कोई चिंता नहीं थी। तो गांधी जी उन लोगों को ये कहे थे कि आप लोग गंदी मक्खी की तरह क्यों चिपके हुए हैं ऐसी नौकरियों के लिए जो देश को इस तरह से परेशान कर रहा है। तो सरकारी नौकरियों से लोग गंदी मक्खी की तरह चिपके हुए थे। कौन लोग चिपके हुए थे? इसका सही उत्तर है ग मुखी और तलारी दोनों। नाइन नंबर प्रश्न है, नदी के तट पर सत्याग्रहों का स्वागत किसने किया? क ठंडी बयारों ने, ख बर्फीली हवा ने, ग स्थानीय लोगों ने, घ इनमें से कोई नहीं। तो नाइन नंबर का प्रश्न का उत्तर देखिए क्या है। नाइन नंबर का प्रश्न का उत्तर ये होगा कि नदी तट, नदी के तट पर सत्याग्रहों का स्वागत किसने किया? इसका सही उत्तर होगा ग स्थानीय लोगों ने किया। आप ग उत्तर इसका सही होगा, क नहीं दीजिएगा। दस नंबर का प्रश्न है, गांधी जी को नदी पार कराने की जिम्मेदारी किसके थी? क पटेल की, ख नेहरू जी की, घ रघुनाथ काका की, घ निषाद राज की। तो गांधी जी को नदी पार कराने की जिम्मेदारी किसकी थी? इसका सही उत्तर है ग रघुनाथ काका की थी। और ग्यारह नंबर प्रश्न है, किस नदी के तट पर लोग इकट्ठे थे? ग गंगा, ख मही, ग यमुना और घ कृष्णा। तो किस नदी के तट पर लोग इकट्ठे थे? यानी बहुत सारे लोग इकट्ठे हो गए थे, तो मही नदी के तट पर, यानी ख उत्तर इसका सही है। तो बच्चों इसमें ग्यारह प्रश्न है और ग्यारह प्रश्न का देखिए उत्तर यहाँ पर दिया गया है और इसमें आप मिला भी सकते हैं उत्तर को। बारह नंबर का रहेगा आप लोगों को मिलान करने के लिए। जैसे क का है, अब दांडी की तारीख बदल सकती है, माने कथन और वक्ता का मिलान कीजिए, कौन बोल रहा है, किसका कथन है और वक्ता कौन है, कौन बोल रहे हैं। तो ये आपको मिलान करने के लिए भी आएगा। इसे मैं लगा भी दी हूँ टिक, आप चाहे तो नीचे भी इसका उत्तर दिया है, मिलान कर सकते हैं। क का है, अब दांडी की तारीख बदल सकती है, कौन बोले थे? गांधी जी बोले थे। ख का, मैं चलता हूँ अब आपकी बारी है, कौन बोले थे? पटेल जी बोले थे। जब पटेल जी को गिरफ्तार कर लिया गया था तब पटेल जी गांधी जी को बोल रहे थे कि अब हो सकता है आपको भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ग्यारह नंबर प्रश्न ग का है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की गिरफ्तारी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के सिद्धांत पर हमला है, कौन बोला था? मोहम्मद अली जिन्ना बोला था।
घ का है, इनसे आप त्याग और हिम्मत सीखें। कौन बोले थे? गांधी जी बोले थे। अंगह का सरदार को यह सजा आपकी सेवा के पुरस्कार के रूप में बोला। कौन बोले थे? गांधी जी बोले थे वहाँ के स्थानीय लोगों को। और तेरह नंबर का इसमें देख सकते हैं, उचित कथन के साथ मिलान करने के लिए रहेगा। क का गांधी जी ने कहा कि मैं स्वराज लिए बिना नहीं लौटूंगा, मतलब अपने देश को आज़ाद करके ही मैं लौटूंगा। ख का मैं उस समय जहाँ भी रहूँगा संदेश वाहक तुमको वहाँ तक ले जाएगा। ग का सरदार को यह सजा आपकी सेवा के पुरस्कार में मिला है। घ का आश्रमवासी पटेल की एक झलक पाना चाहते थे, यानी पटेल जी को जब गिरफ्तार करके ले जाया जा रहा था तो वहाँ के लोग पटेल को एक झलक देखना चाह रहे थे। अंगह का है, गांधी के रास पहुँचने के समय वह कानून था जिसके तहत पटेल को गिरफ्तार किया गया था। चौका गांधी जी ने अपने भाषण में क्या कहे थे कि दरबारों का खास तौर पर उल्लेख किया था। कौन किए थे? गांधी जी ने किए थे। तो ये तेरह नंबर का मिलान करने के लिए रहेगा बच्चों। और बारह और तेरह देखिए सारे उत्तर इसमें दिया गया है, अगर आप चाहें तो देख भी सकते हैं, लेकिन मैं सारे में टिक लगा दी हूँ और जो मिलान करने वाला है उसको मैं मिलान भी कर दी हूँ, तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। आप एक एक करके इसमें देख सकते हैं। और बच्चों इसी के साथ पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को सारा पाठ समझ में आ गया होगा। एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों आप मेरे चैनल devz nagri को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं बनाती हूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। और लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।